Hello everyone, welcome to the student channel. RRB ALP के टेक्नीशियन CBT two का जो पेपर है पार्ट बी का, उसमें Trade Paper होता है, सभी लोगों को पता है, और वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग होता है। लेकिन क्वालिफाइंग होने के बावजूद भी बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका पार्ट ए में नंबर अच्छा होता है और वो लोग पार्ट बी क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि CBT टू के पार्ट बी में कौन-कौन से मेन जो सब्जेक्ट हैं जो अधिकतर स्टूडेंट उसको लेते हैं। उसमें सबसे पहले है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, वायरमैन ट्रेड है, फीटर है, आर ए सी जिसे बोलते हैं रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग है, ट्रैक्टर मैकेनिक है, मैकेनिक डीजल है, हीट इंजन है, उसके बाद से है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स है और फिजिक्स एंड मैथ्स है। अब देखिए, बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं कि वो समझ नहीं पाते हैं कि कौन सा ट्रेड लिया जाए। जनरली जो भी स्टूडेंट होते हैं किसी भी ट्रेड से, अगर उन लोगों ने आईटीआई किया होगा, डिप्लोमा किया होगा या बीटेक किया होगा, मैं उनको एक ही बात रिकमेंड करता हूं कि जिस ट्रेड से आपने किया हुआ है उसी से रिलेटेड अगर आप पार्ट बी में वो ट्रेड चूज करते हैं तो आपको कुछ हद तक जो है आसानी होती है। लेकिन यदि फिर भी आपको ट्रेड चूज करने में आपको कठिनाई हो रही है तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपका काम आसान कर देता हूँ। देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं जिनका आईटीआई में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है या फिर बीटेक उन्होंने इलेक्ट्रिकल से किया है, डिप्लोमा उन्होंने इलेक्ट्रिकल से किया है, तो उनको मैं तो डेफिनेटली यही कहूँगा कि वो लोग इलेक्ट्रीशियन ट्रेड ही चुनें। मेरा भी इलेक्ट्रिकल ब्रांच था और मैंने इलेक्ट्रीशियन ट्रेड चूज किया था। अपना ही सेम ब्रांच चूज करने से ये होता है कि कम से कम आपको दो तीन चैप्टर इतने आसान मिलेंगे आपको जिसमें आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करने की पड़ेगी। और, और इतना तो सभी लोगों को पता है कि ये पेपर सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग है। अब क्वालिफाइंग होने के नाते अब यहाँ पे आसानी ये हो जाती है कि आपको बहुत सारा सिलेबस नहीं पढ़ना है, आपको उतना ही पढ़ना है। पचहत्तर क्वेश्चन आता है पेपर में आपके, साठ मिनट में आप इसको करना रहता है। तो आपका टारगेट होना चाहिए कि कम से कम पैंतालीस क्वेश्चन के एकदम मैं करेक्ट करने की कोशिश करूँगा और मेरा थर्टी क्वेश्चन, थर्टी फाइव क्वेश्चन अगर मेरा सही हो जाता है तो मेरा काम हो जाएगा। अब बाकी मैंने कहा कि पैंतालीस अगर आप कर लेते हैं तो तब भी आपके पास कम से कम तीस क्वेश्चन और बचा हुआ है जो आप नहीं करना चाहते हैं, छोड़ना चाह रहे हैं। तो तीस क्वेश्चन में अगर आप चाहें किसी भी अपना सब्जेक्ट, कोई भी सब्जेक्ट आप अगर ट्रेड में चूज कर रहे हैं तो अगर तीन चैप्टर चार चैप्टर छोड़ना चाहते हैं जो बहुत ही डिफ़िकल्ट है और उसमें क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़ा कम पूछे जाने की संभावना है, तो आप वो चैप्टर छोड़ सकते हैं। लेकिन वो उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि जो मतलब एकदम अपने आप को मतलब समझ रहे हैं कि मेरा Trade Paper बहुत ज़्यादा कठिन है तो। लेकिन वैसे अगर जो लोग सारा चैप्टर पढ़ते हैं और थोड़ा-थोड़ा भी करके अगर पढ़ते हैं, जो उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, टॉपिक्स हैं, उसके न्यूमेरिकल्स हैं, वो पढ़ते हैं, तो तब तो उन्हें उन, उन लोगों के लिए काफ़ी आसान हो जाएगा कि पैंतालीस क्वेश्चन भी उन्हें पहुंचने के लिए आ, हो सकता है कि जो चैप्टर आप छोड़े हैं उसमें से कुछ आसान क्वेश्चन आ जाएं और वो आप कर ले जाएं। तो ऐसा नहीं है कि जो आपने जो चैप्टर आपने पढ़ा है उसके क्वेश्चन अगर आएंगे तो आप पूरा हंड्रेड परसेंट कर ही ले जाएंगे। लेकिन जो लोगों को लग रहा है कि कोई चैप्टर मेरा डिफिकल्ट है, अगर वो डेफिनेटली उसको छोड़ना चाहते हैं तो जो चैप्टर उनके लिए आसान है उसको थोड़ा सा और अच्छे से मेहनत करके पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि उसमें से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो छूटना नहीं चाहिए।
अब देखिए कुछ ट्रेड इसमें ऐसे हैं कि जिनका सिलेबस ही बहुत दिनों तक पिछली बार नहीं मिल पा रहा था और वो लोग ज़्यादा परेशान हो गए थे। जैसे मान लीजिए ट्रैक्टर मैकेनिक का बुक नहीं समझ पा रहे थे वो लोग, आरएससी का जो सिलेबस ही नहीं फाइंड कर पा रहे थे कि क्या उसमें पूछा जाएगा, और कन्फ्यूजन में कई लोगों ने इधर उधर किसी से पूछ करके अपना मतलब सेल्फ एवेल्युएशन नहीं किया उन लोगों ने, और दोस्तों के आधार पे और दो तीन लोग मिलके जो है अपना सेम ट्रेड ऐसे ही चूज कर लिया, तो वो लोग बहुत ही कठिनाई फेस किए हैं पार्ट बी में, और कई लोग उस इसी कारण से ट्रेड गलत चूज हो जाने के कारण पार्ट बी में फेल हो गए हैं। तो अगर देखिए आपका कोई ट्रेड है और आपको बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है कि मैंने अपना ट्रेड बहुत दिनों से पढ़ा नहीं है, मुझे बिल्कुल उसमें नहीं आता है, तो एक ऑप्शन आपके पास एकदम बचा हुआ है फिजिक्स और मैथ का। फिजिक्स और मैथ अगर आप चूज करते हैं, ऐसा नहीं है कि आपने किसी भी ट्रेड से आपने आईटीआई डिप्लोमा कुछ भी किया हो, आप फिजिक्स और मैथ चूज कर सकते हैं। और मैं ये नहीं कहूँगा कि अगर आपने इलेक्ट्रिकल किया है तो इलेक्ट्रीशियन ही सिर्फ चूज करना है आपको, आप चाहें तो कोई भी ट्रेड पार्ट बी में आप चूज कर सकते हैं और बस आपको क्वालिफाई करना ही करना है। एक सवाल बहुत लोग पूछ रहे थे कि अगर मान लीजिए उनको टेक्नीशियन में जाना है तो क्या वो पार्ट बी पेपर अगर नहीं क्वालिफाई कर पाते हैं तो उन्हें टेक्नीशियन मिल जाएगा कि नहीं? तो बिल्कुल ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको पार्ट ए का पेपर तो आपको देना ही देना है CBT 2 में, पार्ट बी को आपको किसी भी हालत में क्वालिफाई करना है। टेक्नीशियन में अगर आपको जाना है तो साइको में आप फेल होते हैं तो आपको टेक्नीशियन का ऑप्शन मिलेगा। अब देखिए इस पेपर को ट्रेड Trade Paper जो है उसको क्वालिफाई करने का एक और तरीका मैं बता रहा हूँ कि कभी भी आपको जो लोग हायर क्वालिफिकेशन जिनके पास बीटेक है या फिर डिप्लोमा है, वो लोग अपनी बुक के पीछे नहीं भागेंगे, क्योंकि उनका जो सिलेबस है वो इंजीनियरिंग लेवल का है और बहुत बड़ा सिलेबस है। तीनों सेमेस्टर में जो लोग तीनों साल डिप्लोमा किए हैं वो लोग बहुत ज़्यादा सिलेबस पढ़ते हैं, बीटेक वाले चार साल हैं वो लोग भी बहुत ज़्यादा सिलेबस पढ़ते हैं। तो उन सब सिलेबस के पीछे नहीं भागना है। कोशिश करिएगा आप फर्स्ट ईयर में जो आपने बुक पढ़ा था, जो ट्रेड का जो बुक है, अगर माने इलेक्ट्रिकल के जो लोग हैं तो इलेक्ट्रिकल के जो दो तीन बुकें रहती हैं उसमें से एक कोई बेसिक इलेक्ट्रिकल वाली जो बुक होती है उसमें सारे चीज़ें दी रहती हैं, तो वो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। उसके अलावा किसी भी ट्रेड को अगर आप चूज करते हैं तो आप आईटीआई का बुक ज़रूर अपने पास रखिएगा, और आईटीआई के बुक से ही मैक्सिमम क्वेश्चन फंसने की संभावना बनती है, क्योंकि सबसे जो मिनिमम एजुकेशन का जो इसमें क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया है, वो आईटीआई है, और आईटीआई को बुक को ही रेफरेंस मान के यहाँ पे क्वेश्चन बनाए जाते हैं। कुछ लोग अप्रेंटिस भी किए रहते हैं, तो अप्रेंटिस के जो क्वेश्चन होते हैं प्रैक्टिकल के तौर पे जो क्वेश्चन इसमें रहते हैं किसी भी ट्रेड से लेकर के फीटर हो गया, वायरमैन हो गया, ट्रैक्टर मैकेनिक हो गया, तो उस तरह के क्वेश्चन आते हैं। तीसरा बात आपको क्या करना है कि अभी तक मान लीजिए बहुत जब 2018 के पेपर हो रहे थे उस वैकेंसी में तो Trade Paper पिछले के अवेलेबल नहीं हो पा रहे थे, जल्दी मिल नहीं रहे थे। तो अभी क्या है कि कम से कम 2018 का प्रीवियस ईयर का जो पेपर है हर ट्रेड का आपको मिल ही जाएगा, चाहे तो आप बुक शॉप पे जाके खरीद सकते हैं या फिर आप गूगल से जा कर के पिछला पेपर आप डाउनलोड कर सकते हैं। अपने जितने भी शिफ्ट में पेपर हुए हैं, अपने ट्रेड का जो चूज करना आप चाहते हैं, आप एक बार देख लीजिए। अगर आप कन्फ्यूजन में, जैसे मान लीजिए कि कोई चूज करना चाहता है फीटर, लेकिन वो आ, वो कंफ्यूज हो रहा है कि फीटर चूज करें या फिजिक्स और मैथ चूज करें, तो आप फीटर का भी पेपर डाउनलोड कर लीजिए, फिजिक्स और मैथ का पेपर आप डाउनलोड कर लीजिए और देख लीजिए कि कौन सा पेपर मेरे तैयारी के हिसाब से जा रहा है और किसमें थोड़ा सा कम मेहनत करने पर भी मैं सिलेबस कवर कर पाऊँगा और उसको मैं चूज करूँगा। अभी टाइम बहुत है, अभी तो वैकेंसी भी नहीं आई है, वैकेंसी आएगी उसके बाद से भरा जाएगा और उसमें उसके बाद से ट्रेड चूज करने का ऑप्शन इस तरह से रहेगा। तो अभी टाइम आपके पास बहुत है, आप प्रीवियस ईयर पेपर ज़रूर एक बार देख लीजिए जो भी आप ट्रेड चूज करना चाहते हैं तो। और आप चाहें तो अपने ट्रेड का सिलेबस भी डाउनलोड कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए तो मैंने एक वीडियो बना के पूरा सिलेबस ही लिखा दिया हुआ है, तो आप चाहें तो वो वीडियो भी आप प्लेलिस्ट में जा कर के वहाँ से आप देख सकते हैं। इसमें मेन चीज़ आपके दिमाग में क्या होना चाहिए, जब मैं पेपर दे रहा था पार्ट बी का तो मैंने टारगेट एकदम बना लिया था कि मैं पचास क्वेश्चन से कम ही करूँगा, मैं बीस क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन एकदम छोड़ के आऊँगा, और मैंने छोड़ा भी। लेकिन फर्स्ट राउंड में जब मैंने किया था तो करीब थर्टी फाइव के आसपास में मैंने क्वेश्चन किया था जो कि करेक्ट आंसर मुझे मेरे हिसाब से लग रहा था, उसमें भी गलती थी, लेकिन थर्टी फाइव क्वेश्चन पे आप छोड़ नहीं सकते, हो सकता है पाँच छः क्वेश्चन सात क्वेश्चन गलत हो जाता तो आप जो फोर्टी परसेंट के थर्टी फाइव परसेंट के जो क्राइटेरिया है वहाँ तक आप पहुँच नहीं पाएंगे। तो मैंने सोचा कि दस क्वेश्चन और गेस मारना चाहिए, तो जो फिफ्टी फिफ्टी आंसर मुझे पता थे, दस क्वेश्चन और मैंने गेस मारा, तो करीब फोर्टी फाइव के आसपास में मैंने पार्ट बी में अटेम्प्ट किया हुआ था। और उसके बाद से भी मुझ उसमें शायद मेरा दस क्वेश्चन के आसपास में नौ क्वेश्चन ऐसे गलत हुआ था। एक वीडियो मैंने अपने सभी सी बी टी टू के सी बी टी के मार्क्स लेकर के मैंने वीडियो बनाया है, तो आप वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने कितना मार्क्स पाया हुआ है सी बी टी वन में, सी बी टी टू में, ट्रेड के पेपर में कितना पाया हुआ है, तो आप चाहें तो देख सकते हैं, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जब मेरा दस क्वेश्चन के आसपास में गलत हुआ तो मैं डेफिनेटली क्वालिफाई हो गया था थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स के अनुसार। और आप चाहें तो बड़ा टारगेट भी कर सकते हैं, ऐसा बात नहीं है। अगर आपको पेपर आ रहा है तो आप पचास क्वेश्चन करिए, साठ क्वेश्चन करिए, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा इस पर ध्यान नहीं देना, सिर्फ क्वालिफाइंग भर का ही पढ़िए, क्योंकि पार्ट ए में ही अगर आप जितना ज़्यादा नंबर लेकर के आएंगे उतना अच्छा आपका रैंक होगा, उतना जल्दी आपकी ज्वाइनिंग होगी। और जितना ऊपर अगर आपका रैंक रहता है, मतलब अच्छा रैंक रहता है, आप जब ज्वाइनिंग होती है ट्रेनिंग में जितना पहले आप जाएंगे उतना ज़्यादा आप सीनियर कहे जाएंगे। जब नीचे के जो बैच आते हैं वो आपसे जूनियर हो जाते हैं, तो उतना जल्दी आपका प्रमोशन होगा। तो आप कोशिश करिए कि पार्ट ए में अच्छा अच्छा स्कोर करने का, और सी बी टी टू के पार्ट बी को उस तरह से पढ़िए कि कम से कम मेरा क्वालिफाई हंड्रेड परसेंट हो जाए। बहुत से लोग ट्रेड को लेकर के थोड़ा सा कन्फ्यूजन में है, तो जैसे जैसे वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन आएगा मैं हर एक चीज़ को और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। अभी थोड़ा सा ये सब चीज़ें जो हैं आपको कैलकुलेट करके रखना है, प्रीवियस ईयर पेपर को एक बार देख लेना है कि क्या सिलेबस रह रहा है, किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, क्या क्या चीज़ें मुझे पहले से उसमें पता है और क्या क्या चीज़ मुझे और पढ़ना है उसमें। तो इससे आपको आसानी हो जाएगी अपना Trade Paper चूज करने के लिए। और कोई भी अगर सवाल हो या फिर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you, all the best.